हेलो एवरीवन, आज हम सेकंड टेंस करेंगे। कौन सा? प्रेजेंट का second part, that is present continuous tense. Present continuous tense. Continuous का मतलब होता है लगातार, इसको प्रोग्रेसिव भी बोलते हैं, ठीक है। प्रोग्रेसिव क्योंकि प्रोग्रेस हो रही है, ठीक है। कोई भी काम अगर लगातार हो रहा है तो उसको कॉन्टिन्यूअस बोलते हैं। और ये ध्यान में रखना है, चाहे कोई भी कॉन्टिन्यूअस हो, चाहे वो प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूअस है, चाहे पास्ट का कॉन्टिन्यूअस है, चाहे फ्यूचर का कॉन्टिन्यूअस है, मेन वर्ब की जो वर्ब की फॉर्म होती है, वे मेन वर्ब की फोर्थ फॉर्म यूज होती है। फोर्थ फॉर्म यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एन जी। कोई भी कॉन्टिन्यूअस, जहाँ पे भी कॉन्टिन्यूअस की बात आती है, चाहे वो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस हो, चाहे कौन सा भी कॉन्टिन्यूअस हो, जहाँ पे भी कॉन्टिन्यूअस की बात आती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एन जी लगेगा। अब कॉन्टिन्यूअस की पहचान क्या होगी? पहचान कैसे पहचानेंगे कि ये कॉन्टिन्यूअस टेंस है, ठीक है। पहचान क्या होगी? हिंदी के वाक्यों के अंत में, हिंदी के वाक्यों के अंत में क्या मिलेगा? देखो, हमने इंडेफिनिट किया था, सिंपल किया था। सिंपल में क्या था? ता है, ते है, ती है। और ये क्योंकि लगातार है, काम जारी हो रहा है, तो क्या है? रहा है, काम चल रहा है, मतलब अभी ख़त्म नहीं हुआ, रहे हैं, रही है, ठीक है। जहाँ पर भी आपको हिंदी के वाक्यों के अंत में क्या मिल जाए, रहा है, रहे हैं, रही है मिल जाए, तो वो कौन सा टेंस होता है? कॉन्टिन्यूअस टेंस होता है, प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूअस टेंस होता है। अब इसका फॉर्मूला क्या होगा, कैसे कैसे बनाएंगे सेंटेंस को अगर रहा है, रही है दिख जाए तो फॉर्मूला होता है, सबसे पहले तो सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट यानी कर्ता, कर्ता जो काम को करता है, ठीक है। फिर हेल्पिंग वर्ब आती है, helping verb is, are, am, इन तीनों में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब यूज होगी। उसके बाद मेन वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगेगी, फोर्थ फॉर्म यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एन जी, फिर ऑब्जेक्ट, ठीक है, ऑब्जेक्ट यानी कर्म, ठीक है। अब देखो, जैसे हमने पिछले में क्या किया था, राम स्कूल जाता है, ता है लगा दिया था। अब कोई भी सेंटेंस ले लो, अब हम रहा है लगा देंगे, उसी सेंटेंस को हम कॉन्टिन्यूस बना देते हैं। राम स्कूल जा रहा है, ठीक है, मतलब वो पहुँचा नहीं है अभी स्कूल में, रास्ते में है, ठीक है। राम स्कूल जा रहा है, तो इसको कैसे करेंगे? राम स्कूल जा रहा है, सब्जेक्ट क्या है हमारा? राम। सब्जेक्ट क्या है? राम। तो सबसे पहले तो सब्जेक्ट लगा देंगे, काम को कौन कर रहा है? राम। अब हमारे मन में सवाल उठेगा कि हम इज लगाएं, आर लगाएं या एम लगाएं। तो इसके लिए हमारे फॉर्मूला है, आई के साथ हमेशा एम लगता है, याद रखना पड़ेगा। ये जो फर्स्ट पर्सन होता है सिंगुलर, आई, आई के साथ हमेशा एम लगता है, एम और किसी के साथ नहीं लगता, सिर्फ आई के साथ लगता है, ठीक है। अगर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर है, थर्ड पर्सन सिंगुलर आपको पता है क्या है, ही सी इट किसी का नाम, ही सी इट किसी का एक नेम, तो उसके साथ क्या लगेगा? इज, और बाकी सभी के साथ क्या लगेगा? आर. आपको बस दो ही चीज़ें याद रखनी है, आई के साथ am, third person singular he she it या किसी का एक नाम हो तो इज, बाकी सभी के साथ आर. अब देखो राम क्या है, नाम है किसी का, तो थर्ड पर्सन सिंगुलर हो गया, तो राम के साथ क्या आएगा? राम इज. तो वर्ब की मेन वर्ब, मेन वर्ब कौन सी है? जाना। जाना क्या होता है? गो। गो की फोर्थ फॉर्म क्या हो जाएगी? I N G लगा देंगे ना, गोइंग टू स्कूल, ठीक है। अब हम दूसरा सेंटेंस लेके देखते हैं। हम पाठ याद कर रहे हैं, ठीक है। अब इसको कैसे बनाएंगे हम? हम पाठ याद कर रहे हैं, सब्जेक्ट कौन है? हम। हम मतलब वी। काम कौन कर रहा है? वी कर रहे हैं। अब वी देखो, एम तो आई के साथ लगेगा, आई नहीं है। ही सी इट किसी का नाम है? नहीं है, तो क्या लगेगा? आर. वी आर, याद करना क्या होता है? लर्न। और कौन सी फॉर्म लगेगी? I N G लगेगी ना, I N G, main verb के साथ I N G. We are learning lesson, हम लेसन याद कर रहे हैं, ठीक है, है ना इजी। अब दिस, देखो आई का बनाते हैं हम। मैं, मैं क्या कर रहा हूँ? मैं खाना खा रहा हूँ, मैं खाना खा रहा हूँ। अब देखो सब्जेक्ट क्या है? आई। काम कौन कर रहा है? आई। और आपको पता है आई के साथ हमेशा क्या लगता है? एम। आई के साथ क्या लगेगा? एम। और खाना, खाना क्या आता है? ईट।
और फिर I N G लगा देंगे ईटिंग I am eating क्या फ़ूड या मील भी लिख सकते हैं। I am eating food या मील हम खाना सॉरी मैं खाना खा रहा हूँ। सिंपल सेंटेंस समझ में आ गया सभी को कैसे बनाने हैं? अब हम इसका करते हैं नेगेटिव सेंटेंस नेगेटिव सेंटेंस का फॉर्मूला क्या होगा? पहले सब्जेक्ट आएगा, ठीक है? सब्जेक्ट के बाद क्या आएगा? हेल्पिंग वर्ब हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? Is are am helping verb वैसे तो बहुत सारी होती हैं टेंस लेकिन जो प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूस टेंस है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में हेल्पिंग वर्ब क्या लगेगी? Is are am helping verb फिर मेन वर्ब मेन वर्ब कौन सी लगेगी? Fourth form sorry helping verb के बाद नोट हेल्पिंग वर्ब के साथ नोट फिर ऑब्जेक्ट हम अच्छे से कर लेते हैं, देखो सब्जेक्ट उसके बाद is R M में से कोई एक is R M में से कोई एक, फिर नोट फिर वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ I N G फिर ऑब्जेक्ट इसको रहने देना। ये सिंपल वे में करो। सब्जेक्ट फिर उसके बाद is R M उसके बाद नोट फिर वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ I N G फिर ऑब्जेक्ट ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला हो गया सेंटेंस को बनाने का। अब हम उसी सेंटेंस को करके देखते हैं, जैसे राम स्कूल जा रहा है, अब हम कह रहे हैं राम स्कूल नहीं जा रहा है तो क्या हो जाएगा? राम राम के साथ क्या आएगा? Is not going to school. Ram is not going to school. ये क्लियर है सभी को? अब हम नेक्स्ट करते हैं। सेंटेंस नेगेटिव का ही दो तीन बना के देखते हैं कि हमें अच्छे से क्लियर हुआ या नहीं। नेगेटिव का देखो फॉर्मूला याद है, सब्जेक्ट फिर helping verb is are am में से कोई एक, फिर नोट, फिर वर्ब की मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ I N G, फिर ऑब्जेक्ट। अब सेंटेंस लिखो, हम हम क्या करे थे, हम पाठ याद नहीं कर रहे हैं, ठीक है, हम पाठ याद नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट है वी, वी के बाद हेल्पिंग वर्ब वी के साथ क्या लगेगी, ही सीट किसी का नाम नहीं है, आई भी नहीं है, तो क्या लगेगा, are. We are learning, we are नहीं कर रहे हैं, तो हेल्पिंग वर्ब के बाद हमेशा नोट लगता है नेगेटिव सेंटेंस में, ठीक है। अगर हम नेगेटिव सेंटेंस बना रहे हैं तो क्या आएगा, सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, फिर नोट, उसके बाद मेन वर्ब। मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब के बीच में नोट आ जाएगा तो नेगेटिव सेंटेंस हम बना सकते हैं। तो वी are not क्या आएगा, याद करना, लर्निंग We are not learning lesson. आ गया समझ में? अब थर्ड सेंटेंस क्या था? मैं खाना खा रहा हूँ। अब इसमें क्या आ जाएगा? मैं खाना नहीं खा रहा हूँ। ठीक है, इसका क्या बन जाएगा? सब्जेक्ट क्या है? आई। आई के साथ हमेशा क्या लगता है? एम, फिर नॉट, फिर ईटिंग फ़ूड। क्लियर है सभी को? अब हम इंटेरोगेटिव सेंटेंस करते हैं। इंटेरोगेटिव में क्या होता है? इंटेरोगेटिव में हमेशा हेल्पिंग वर्ब पहले आती है, फिर सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब आ जाती है, यानी helping verb is are am में से कोई एक जो हेल्पिंग वर्ब है वो पहले, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद मेन वर्ब की फोर्थ फॉर्म यानी फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, उसके बाद ऑब्जेक्ट और लास्ट में साइन ऑफ इंटेरोगेटिव। अब हम वाक्य बना के देखते हैं, उन्हीं का बना लेते हैं पहले वाले का कि राम स्कूल जा रहा है, तो is Ram going to school, और लास्ट में क्या आएगा? Sign of interrogative. हम पाठ याद कर रहे हैं, तो आर इंटेरोगेटिव में क्या होगा? क्या हम पाठ याद कर रहे हैं? क्या राम स्कूल जा रहा है? क्या मैं खाना खा रहा हूँ? तो इसमें क्या आ जाएगा? Is Ram going to school, क्या राम स्कूल जा रहा है? Are we learning, are we learning lesson, क्या हम लेसन याद कर रहे हैं? एम आई ईटिंग फूड, क्या मैं फूड खा रहा हूँ, क्या मैं खाना खा रहा हूँ? तो इंटरोगेटिव सेंटेंस समझ में आ गए सभी को। अब नेक्स्ट हम करते हैं जो इंटेरोगेटिव भी हो और नेगेटिव भी हो। Interrogative plus negative, interrogative plus negative, जो क्वेश्चन भी पूछ ले और मना भी कर दे कि क्या राम स्कूल नहीं जा रहा है, इस टाइप से कि क्या राम स्कूल, देखो इसमें क्वेश्चन भी पूछ लिया और मना भी कर दिया, क्या राम स्कूल नहीं जा रहा है, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा? अब क्या क्या है, तो हेल्पिंग वर्ब तो पहले आएगी, इज आर एम पहले, इंटेरोगेटिव है तो, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद नेगेटिव है तो सब्जेक्ट के बाद क्या आएगा? नोट, और फिर मेन वर्ब, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, यानी इसको हम फोर्थ फॉर्म भी लिख सकते हैं, मेन वर्ब की फोर्थ फॉर्म भी लिख सकते हैं और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी भी लिखते हैं, कोई सा भी लिख दो, ठीक है दोनों। फिर ऑब्जेक्ट और लास्ट में साइन ऑफ इंटेरोगेटिव। अब हम उन्हीं का सेंटेंस बना के देखते हैं। जैसे और भी आप सेंटेंस बना सकते हो, ज़रूरी नहीं कि उन्हीं का बनाओगे, आप अपनी मर्जी से कोई भी सेंटेंस ले लो। मैं तो सिर्फ ये क्लियर करने के लिए कह रही हूँ कि उसी सेंटेंस का आप नेगेटिव, एक ही सेंटेंस को नेगेटिव कैसे बनेगा, इंटेरोगेटिव कैसे बनेगा, इस टाइप से। जैसे वो सेंटेंस क्या था कि Ram is going to school, negative में क्या होगा, Ram is not going to school. Interrogative में क्या, is Ram going to school. अब इंटेरोगेटिव नेगेटिव में क्या होगा, is Ram not going to school. ठीक है, ये चारों टाइप्स के आपको सेंटेंस बनाने आ गए हैं। I am not going to school, इस टाइप से आप इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव भी सेंटेंस बना पाओगे। दूसरा सेंटेंस क्या था, we are learning lesson. Negative में क्या गया, we are not learning lesson. Interrogative में क्या हुआ, is are we learning lesson. और इंटेरोगेटिव नेगेटिव में क्या हो जाएगा, are we not learning lesson. ठीक है, क्या हम पाठ याद नहीं कर रहे हैं। ठीक है, साइन ऑफ इंटेरोगेटिव कि अब लास्ट सेंटेंस था मैं खाना खा रहा हूँ।
काकी मैं पोछा मारू हूँ। चल।
सिंपल, सिंपल में क्या था कि मैं खाना खा रहा हूँ। ठीक है, और क्या आ गया, I am eating food. Negative में क्या होगा, मैं खाना नहीं खा रहा हूँ, I am not eating food. Interrogative में कहा एम आई ईटिंग फूड, और अब इंटेरोगेटिव नेगेटिव में क्या हो जाएगा, am I not eating food. ये चारों टाइप से सेंटेंस आपके बन जाएँगे। ठीक है, अब इसी का हम कह दें कि सिंपल में कन्वर्ट करो, सिंपल में कैसे बन जाएगा, I am eating food, मैं खाना खा रहा हूँ। ठीक है, इसी का नेगेटिव बनाओ तो क्या आ जाएगा, I am not eating food. ठीक है, अब इसका इंटरोगेटिव बनाना तो क्या आ जाएगा, एम आई ईटिंग फूड। तो एक ही सेंट एक ही टेंस में सेंटेंस को हम कैसे कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, negative to interrogative, interrogative to negative, ठीक है, सिंपल टू इंटेरोगेटिव। ऐसे आपको ये अगर ये फॉर्मूले पक्के हो जाएँगे, फॉर्मूले में कुछ नहीं है, बस सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब, इनको ध्यान रखना है, ऑब्जेक्ट तो लास्ट में ही आएगा। ठीक है, तो सब्जेक्ट, मेन वर्ब, जो हेल्पिंग वर्ब है उनको ध्यान में रखना है, प्रैक्टिस करनी है आपको। दस दस वाक्य अपनी मर्जी से बना के देखने हैं जिनके पीछे रहा है, रहे हैं, रही है आके, और ये फॉर्मूला लगा के फिट करोगे तो आपके सेंटेंस बिल्कुल ईजिली बन जाएँगे।